हेलो एवरीवन, आज हम सेवेंथ इंग्लिश की Honeycomb बुक से sixth poem mystery of the talking fan पढ़ने वाले हैं। इसे अमेरिकन पोएटेस मॉड रूबिन ने लिखा है। Mystery of the talking fan यानी बात करने वाले पंखे का रहस्य। मिस्ट्री यानी रहस्य, talking fan यानी बात करने वाला पंखा। ये कविता आवाज़ करते हुए पंखे पर आधारित है। पोएटेस कहती है कि पंखा लगातार कुछ कहना चाहता है, हालांकि पोएटेस पंखे की आवाज़ को समझ नहीं पाती है। तभी कोई पंखे की मोटर में ऑयल डालता है और पंखे से आवाज़ आना बंद हो जाती है। इसके बाद सारा रहस्य समाप्त हो जाता है। इस कविता में पर्सोनिफिकेशन या वैयक्तिकीकरण इस अलंकार का उपयोग किया गया है। ये हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपकी टेक्स्ट बुक से पढ़ना शुरू करेंगे। Is there a ceiling fan in the room where you are sitting now? क्या आप जहाँ पर बैठे हुए हैं वहाँ कोई सीलिंग फैन है? सीलिंग मतलब छत। Is the fan quiet और नॉइजी? क्या वो पंखा चुपचाप है या फिर आवाज़ करता है? क्वाइट यानी चुपचाप, नॉइजी यानी आवाज़ करने वाला। If it is noisy you may be sure it is a distant relative of the talking fan in the poem which you are going to read. अगर ये आवाज़ करने वाला है तो ये इस कविता में जो पंखा है ज़रूर इसका कोई दूर का रिश्तेदार है। डिस्टेंट रिलेटिव यानी दूर का रिश्तेदार। पोअम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Once there was a talking fan, electrical his chatter. एक बार एक बात करने वाला पंखा था, उसके बात करने का तरीका इलेक्ट्रिकल या विद्युतीय था। चैटर यानी बात करने का तरीका। I couldn't quite hear what he said and I hope it doesn't matter. वो जो कहता था मैं ठीक से नहीं सुन पाता था और मैं आशा करता हूँ कि इससे कोई फ-, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। डजेंट मैटर यानी फ़र्क नहीं पड़ता है। Because one day somebody oiled his little whirling motor. एक दिन किसी ने उसके मोटर में तेल डालकर उसकी आवाज़ बंद कर दी थी।
व्हर्लिंग यानी घूमने वाली। And all the mystery was spoiled. Spoiled यानी खराब करना, और सारा रहस्य खराब हो गया। तब से इसने काम करने के दौरान आवाज़ करनी बिल्कुल ही बंद कर दी थी। पोइटेस को यहाँ ये कहना था। He ran as still as water. वह पानी की तरह बिल्कुल खामोश हो गया था और शांत चलने लगा। इस कविता में पर्सोनिफिकेशन या वैयक्तिकीकरण इस अलंकार का उपयोग किया गया है। आपको पता ही होगा कि किसी भी साधारण सी बात को अधिक प्रभावशाली या आकर्षक ढंग से कहने के लिए या किसी साधारण बात को और दिलचस्प बनाने के लिए भी कवि अपनी कविता में फिगर ऑफ स्पीच का उपयोग करते हैं। पर्सोनिफिकेशन इस अलंकार में किसी ऐसी चीज़ को मानवीय गुण या विशेषता देने का कार्य किया जाता है जो मानव नहीं है। For example, the curtains dance in the breeze. तो कर्टन ये एक निर्जीव वस्तु है, लेकिन उसे ह्यूमंस की तरह ट्रीट किया गया है। इस कविता की बात करें तो फैन के बारे में कहा गया है कि his chatter he said. इस तरह से ये पर्सोनिफिकेशन है। इसी के साथ ये छोटी सी कविता यही समाप्त होती है। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.